Hello guys, welcome to my channel letscrackjudiciary. So guys, आज की वीडियो में हम लेंगे सेक्शन 10 res subjudice, यानी कि स्टे ऑफ सूट, सूट का स्टे हो जाना, यानी कि अब जो आपने सूट इंस्टीट्यूट किया है उसको रोक देना। ठीक है, तो बेयर एक्ट आप अपना साथ ओपन कर लेना, मैं आपको की पॉइंट्स बताती हूँ, आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ जाए। देखिए यहाँ पे वर्ड यूज हुआ है ट्रायल, यानी कि no court shall proceed with the trial. Trial का मतलब अगर आता है तो इसका मतलब जो इश्यूज हैं वो सेटल्ड हो चुके हैं सूट में। ठीक है, और res subjudice यानी कि सेक्शन 10 अप्लाई होता है सूट पे। मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि रेस जुडिगाटा से जब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो उसमें सूट और इश्यू दोनों आते हैं, लेकिन सेक्शन 10 यानी कि स्टे ऑफ सूट में केवल जो अप्लाई होगा सूट पे होगा, इशू पे नहीं होता। और दो सूट की बात होती है तभी तो रुक, अ, स्टे होगा, यानी कि जो पहला सूट था वो पेंडिंग है और अब वाला क्या हो जाएगा, स्टे। ठीक है, ये चार बातें हैं, ये बहुत इनको आप बिल्कुल मेमोराइज कर लेना कि पहला पेंडिंग है और अब स्टे। मैं अब आपको समझा देती हूँ। देखिए सेक्शन 10 क्या कह रहा है कि कोई भी कोर्ट जो है वो प्रोसीड नहीं करेगा, आगे नहीं बढ़ेगा अगर उस सूट का जो मैटर है वो किसी पहले वाले सूट में सेम इशू यानी कि डायरेक्टली और सब्सटेंशियली इशू है। पहला जो सूट है वो भी सेम पार्टीज में था, जो अब जिस पे स्टे लगेगा वो भी सेम पार्टीज में है, या हो सकता है उन पार्टी के द्वारा कोई क्लेम कर रहा है तब भी। और वेयर, अब कीवर्ड आया such suit is pending, pending को स्टार मार्क कर लेना। सच सूट इज पेंडिंग यानी कि पहले वाला जो है वो पेंडिंग, मैंने आपको बताया थर्ड पॉइंट, प्रीवियस जो है पेंडिंग है। इन द सेम, या तो हो सकता है सेम ही कोर्ट में हो, या इंडिया के किसी भी कोर्ट में, या बाहर भी हो सकता है, लेकिन फिर वो इस्टेब्लिश और कंटिन्यू किससे हो, सेंट्रल गवर्नमेंट से या सुप्रीम कोर्ट के सामने। तीन तरह के कोर्ट आप 1 2 3 लिखिएगा। सबसे पहले पहला कोर्ट सेम कोर्ट, दूसरा जो है any other court in India, तीसरा कोर्ट कोई भी ऐसा कोर्ट जो बाहर है लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट की कंटिन्यूटी में है, यानी कि उसके अधिकार में है। और फोर्थ सुप्रीम कोर्ट। तो ये तीन नहीं चार पॉइंट्स बन गए रिगार्डिंग कोर्ट। ऐसे इसको आप बाइफर्केट कर लेना सेक्शन को, बहुत अच्छी तरह आपको समझ में आएगा। अब मैंने इसमें लिए हैं इंग्रेडिएंट्स, क्योंकि ये तो आप बेयर एक्ट में से देख ही लोगे। इंग्रेडिएंट्स बनाने इसलिए ज़रूरी हैं, सेक्शन 10 पे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है मीन्स का कि आप what are the essential ingredients of res subjudice और सेक्शन 10 और स्टे ऑफ सूट। तो इंग्रेडिएंट्स का मतलब ये है कि ये जब सारे होंगे तो आपका सूट क्या होगा, स्टे। चलिए एक एक लेते हैं। There must be two suits, obviously stay तो भी तो लगेगा जब पहला पेंडिंग है। There must be two suits, one previously instituted and other subsequently instituted, यानी सबसीक्वेंट जो है यानी कि अब वाला जो हम करना चाहते हैं, प्रीवियसली जो पेंडिंग है। सेकंड है matter in issue in subsequent suit must be directly and substantially in issue in previous suit. दूसरी चीज है रिगार्डिंग मैटर इन इशू, यानी कि जिस चीज पे, जिसके तहत आप सूट इंस्टीट्यूट कर रहे हैं, इन इशू जो सूट है, मैटर इन इशू, तो वो जो है सेम होना जरूरी है। थर्ड है regarding parties, both suits must be between parties same और देयर रिप्रेजेंटेटिव्स। वही जो क्लेम करता है और देयर क्लेम बेयर एक्ट में लिखा है, इसका मतलब उनका रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है। उसके बाद देखिए फोर्थ, फोर्थ क्या कह रहा है, previously institute suit must be pending in same court in which subsequent suit is brought or in any court in India or in any court beyond limits of India established or continued by central government or before Supreme Court. चार तरह के कोर्ट आगे और फोर्थ ही पॉइंट होगा, हो गया, इसे आप ध्यान रखिएगा, फोर्थ ही पॉइंट है और चार तरह के कोर्ट हैं। और फिफ्थ पॉइंट है the court in which previous suit is instituted must have jurisdiction to grant the relief claimed in subsequent suit. ठीक है, यानी कि जो प्रीवियसली सूट है, जो कोर्ट है, उसकी जुरिस्डिक्शन भी हो, यानी कि मान लो आपने कोई सूट इंस्टीट्यूट अब किया है, ठीक है, और पता चलता है कि कोई और दूसरी कोर्ट में पेंडिंग है एक सूट, उसकी जुरिस्डिक्शन ही नहीं है सॉल्व करने की, तो जो अब वाला आपका सूट है वो स्टे उस पे नहीं लगेगा, क्योंकि जुरिस्डिक्शन होनी ज़रूरी है। फिफ्थ पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, court in which previous suit is instituted must have jurisdiction to grant the relief claimed in subsequent suit, क्योंकि जुरिस्डिक्शन नहीं होगी तो आप अब वाले सूट को स्टे नहीं कर सकते। और लास्ट पॉइंट है Such parties must be litigating under same title in both suit. Title जो है सेम होना चाहिए, यानी कि कोई मान लो आप घर पे मुकदमा कर रहे हो, कोई हाउस है तो वो सेम होना चाहिए ना, अगर अलग ही हो गया तो आप कैसे कर सकते हो उस पे, वो तो मुद्दा ही अलग हो गया, तो उस पे स्टे नहीं लगेगा। ठीक है, टाइटल जो है सेम होना चाहिए। एक क्वेश्चन मैंने लिया है, आर सेक्शन 10 प्रोविजंस मैंडेटरी? ये 2 नंबर का क्वेश्चन राजस्थान में भी मैंने देखा था और प्रीवियस में, और मैंने आई थिंक गुजरात या वेस्ट बंगाल में भी इस क्वेश्चन को देखा है। तो ये 2 नंबर के मार्क में आप मार्क कर लेना कि हाँ प्रोविजंस जो हैं सेक्शन 10 के मैंडेटरी हैं। क्यों? क्योंकि क्या वर्ड यूज हुआ है, नो कोर्ट शेल, यानी कि शेल है, शेल जहाँ आता है मैंडेटरी प्रोविजन होता है, और अगर मे आता है तो कोर्ट की डिस्क्रिशनरी पावर होती है, सिंपल। ठीक है, yes provisions are mandatory as the word shall used in section. इसमें केस नोट कर लेना, मनोहर लाल वर्सेस सेठ हीरालाल 1962 में प्रिस्क्राइब किया गया था कि कोई डिस्क्रिशन जो है कोर्ट के पास सेक्शन 10 के तहत नहीं है। No discretion is left with the court in this regard, in this section. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है 2005 का, national institute of mental health and neuro sciences versus C Parameshwara, 2005 का, अ, सेक्शन 10 पे काफी इंपॉर्टेंट केस है। क्या कह रहा है देखो, ऑब्जेक्ट क्या है सेक्शन 10 का सीपीसी का, is to avoid two parallel trials, यानी कि एक तो कहीं और चल रहा है, एक अब आप लेके आए हो तो उनको रोकना, वही तो ऑब्जेक्ट है। आप एक ही चीज पे दो केस कहीं दो कोर्ट में कैसे चला सकते हो, इससे कोर्ट का टाइम भी खराब हो रहा है। ठीक है, तो ये है object by two courts of concurrent jurisdiction. ठीक है, सेम जुरिस्डिक्शन के तहत, and to avoid recording of conflicting. अब देखो दो अगर सूट इंस्टीट्यूट होंगे, जरूरी तो नहीं है सेम पॉइंट्स पे डिसीजन दिया जाए, तो दो अगर जज हैं वो कन्फ्लिक्ट करेंगे अपनी इश्यूज को लेके, जिन इशू पे वो दें, पहले वाले ने दिया, हो सकता है वे अलग हों, अब जो देगा वो अलग हों। ठीक है, to avoid recording of conflicting findings on issues which are directly and substantially in issue in a previously institute suit. The language of section 10 suggests, अब ध्यान देना क्या सजेस्ट करती है सेक्शन 10 की language, that it is referable to suit instituted in the civil court and it can't apply to proceedings of another nature instituted under any other statute.
ठीक है, आपको आई होप समझ में आया होगा क्या कह रहा है। देखो सेक्शन 10 कहता है कि कोई भी अगर आप सूट इंस्टीट्यूट कर रहे हैं सिविल कोर्ट में, ठीक है, और उसके रिगार्डिंग कोई स्पेशल स्टैट्यूट भी है। एग्जाम्पल मैं आपको बता देती हूँ, मान लो लेबर कोर्ट है, अब आपने सेक्शन 10 के तहत यहाँ भी आप मतलब सूट इंस्टीट्यूट कर रहे हो सिविल कोर्ट में, सेक्शन 10 के तहत नहीं, सिविल कोर्ट में आप सूट इंस्टीट्यूट कर रहे हो, उस पर सेक्शन 10 लग रहा है, ये मतलब है इसका। और अब आप कर रहे हो लेबर कोर्ट में भी, तो वहाँ पे सेक्शन 10 अप्लाई नहीं होगा। ये ये कहता है आपने लेबर कोर्ट में भी कर दिया या मान लो दूसरी किसी पार्टी ने कर दिया या आपने ही कर दिया, तो वहाँ पे जो है res subjudice नहीं लगेगा, यानी कि दूसरे स्टैट्यूट पे नहीं लगता। It can't apply to proceedings of another nature, यानी कि सिविल कोर्ट में ही होना जरूरी है स्टे के लिए, जो प्रीवियसली है और सबसीक्वेंट है। अगर सबसीक्वेंट मान लो लेबर कोर्ट में, एग्जांपल ले रही हूं मैं, सबसीक्वेंट वाला प्रीवियसली वाला लेबर कोर्ट में था, अब आपने सिविल कोर्ट में डाल दिया सेम मैटर पे, तो वहाँ पे सेक्शन 10 अप्लाई नहीं होगा। इस बात को ध्यान रखना। मेंस का क्वेश्चन आ जा, आ सकता है अप्लाई का इस तरह का कि मान लो आपको प्रॉब्लम दे दें कि ए ने पहले लेबर कोर्ट में किया था और अब कर दिया इस पे, सेम मैटर इन इशू, ये भी लिखेंगे specially, same matter in issue, same title, same parties, तो अब बताओ क्या लगेगा। अब आप सोचेंगे हाँ ये तो पहले, अम, हो चुका है, इंस्टीट्यूट सॉल्व भी हो चुका है या पेंडिंग है सपोज, क्योंकि सेक्शन 10 पेंडिंग की बात कर रहा है, तो पेंडिंग है वहाँ पे तो हाँ लग जाएगा, नहीं नहीं लगेगा, दूसरे स्टैट्यूट्स पे नहीं लगता, सिंपल। ठीक है, उसके बाद एक क्वेश्चन और बन जाता है, मैं पॉइंट्स में ले रही हूँ, क्या टेस्ट है टू डिटरमाइन सेक्शन 10, कि सेक्शन 10 लग रहा है या नहीं, कैसे आप पता करोगे? तो वेदर, यानी कि अगर प्रीवियस सूट है, whether on final decision being reached in the previous suit, अगर प्रीवियस सूट सॉल्व हो गया होता, उसका डिसीजन आ गया होता, तो अब वाले डिसीजन पे रेस जुडिगाटा लग सकता था। ये होता है test to determine section 10। Section 11 में रेस जुडिगाटा करवाऊँगी ना, तब इस पॉइंट को मैं दोबारा बता दूँगी। ठीक है, ये टेस्ट है कि वुड बी, यानी कि अगर होता फाइनल डिसीजन प्रीवियसली, क्योंकि अभी तो पेंडिंग है, सेक्शन 10 में तो तभी लाइट, लाइट में आएगा तब वो पेंडिंग है, तो पहले वाला डिसीजन अगर सॉल्व हो गया होता तो अब वाले सूट पे अगर रेस जुडिगाटा लगता तो वो सेक्शन 10 का टेस्ट होगा, अगर इफ, ठीक है, इसीलिए मैंने इफ वर्ड यूज किया क्योंकि टेस्ट के लिए ही ये है कि अगर हो जाता है और तो उस पर रेस जुडिकाटा लगता, तो वो है test to determine section 10। एक और पॉइंट हम ले लेते हैं इसमें, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी।
ध्यान देना थोड़ा। Despite being section 10 mandatory, if trial of subsequent suit has proceeded without objection and judgment has been delivered. क्या कह रहा है देखो, अगर अब जो आपने सूट इंस्टीट्यूट किया है सपोज कीजिए, उस पे कोई ऑब्जेक्शन ही नहीं हुआ कि पहले कोई सूट पेंडिंग है दूसरे कोर्ट में, उस पे कोई ऑब्जेक्शन ही नहीं लगा, और अब आ गई जजमेंट, अब वाले सूट में जजमेंट आ गई, अब हो गई अपील, तो अपील में जाके दूसरी पार्टी कहेगी अरे ये तो दूसरे कोर्ट में भी पेंडिंग है। ध्यान दीजिएगा वहाँ स्टे नहीं लगेगा बिकॉज अपील पे नहीं लगता सेक्शन 10। सेक्शन 10 केवल लगता है ट्रायल पे। पहला ही लाइन है सेक्शन 10 की, no court shall proceed with the trial of any suit, यानी कि ट्रायल पे प्रोसीड नहीं करेगी, अपील में कुछ स्टे नहीं लगेगा। क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है ना, मान लो एक कोर्ट में आपका सूट इन पेंडिंग था, चल रहा है चल रहा है, अब पार्टियों ने क्या किया, दूसरी पा, एक पार्टी ने अब दोबारा सूट इंस्टीट्यूट कर दिया, वो थोड़ी ना बताएगा कि मैंने एक और डाला हुआ है, पेंडिंग पड़ा है। अब ये वाला जो सब्सिक्वेंट वाला था उसमें आ गया डिसीजन, जजमेंट हो गई डिलीवर, ठीक है, आपने या आपके खिलाफ था तो डल गई अपील, या आपके हित में भी था, फेवर में भी था, दूसरी पार्टी ने अपील डाल दी, अब अपील चल रही है, अब दूसरी पार्टी को पता चलता है अरे ये कोर्ट में ये वाला सूट तो है, एक और कोर्ट में पेंडिंग है। अब आप कहते हो कि जी यहाँ पे स्टे लगना चाहिए, तो कोर्ट मना कर देगी, कोर्ट कहेगी अपील जो है वो स्टे नहीं होती, सेक्शन 10 पढ़ के आइए आप कि section 10 has no relevance because it prohibits only trial of suits. ठीक है, सिंपल है, कोई इसमें नहीं, तीन चार पॉइंट है, ध्यान रखना। सेक्शन 10 से रिलेटेड इन तीन चार पॉइंट से अलग कोई क्वेश्चन नहीं बनता है। मैंने बहुत रिसर्च की है इसमें, तीन चार क्वेश्चन इसी में से ही बन जाएँगे, हमने जो पॉइंट कवर किए हैं। ठीक है, कि अपील पे नहीं लगता और मैंडेटरी है, टेस्ट क्या है कि रेस जुडिकाटा लग जाए, और हमने दूसरी चीज़ उठाई कि कोर्ट कितनी तरह के हैं, चार तरह के, और हमने जो केस लिया उसमें बताया कि अगर किसी और स्टैट्यूट में सूट इंस्टीट्यूट है और अब आप सिविल में करते हो तब भी नहीं लगता है। ये पॉइंट्स बहुत ज़रूरी हैं सभी। तो अप्लाइड क्वेश्चन और डायरेक्टली क्वेश्चन मैंने दोनों कवर किए हैं इसमें, तो कहीं क्वेश्चन नहीं जाएगा, पर इनको हमेशा याद रखना। एक्सप्लेनेशन उठा रही हूँ। Pendency of a suit in a foreign court does not preclude the courts in India from trying a suit founded on the same court. ये एक और पॉइंट भी निकल सकता है, अप्लाइड का भी बन सकता है। फॉरेन कोर्ट में एक सूट इंस्टीट्यूट किया हुआ है और अब आप इंडियन कोर्ट में आके सूट इंस्टीट्यूट करते हो, सेम कॉज एक्शन पे सब कुछ सेम है, टाइटल वाइटल और पार्टीज वगैरह सब कुछ सेम है, तब भी उस केस में भी सेक्शन टेन नहीं लगता है, क्योंकि मैंने आपको ऊपर बताया केवल चार कोर्ट, सेम कोर्ट या इंडिया का कोई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट या बाहर तो हो लेकिन वो इस्टेब्लिश और कंटिन्यू किससे हो, सुप्रीम कोर्ट से। और यहाँ पे क्या कह रहा है, फॉरेन कोर्ट, यानी कि फॉरेन में भी है और इस्टेब्लिश कंटिन्यू सुप्रीम कोर्ट यहाँ की सेंट्रल गवर्नमेंट सॉरी नहीं कर रही, वहीं का ही कोर्ट है वो, तो वहाँ पे सेक्शन टेन नहीं लगता, क्योंकि ऑलरेडी बता दिया चार तरह की कोर्ट है। और एक्सप्लेनेशन फर्दर एक एक्सप्लेन कर रही है कि फॉरेन कोर्ट में अगर है सूट आपका तो अब इंडियन कोर्ट में आप बेशक डाल दो, सेक्शन टेन नहीं लगेगा, आपका वहाँ पे जजमेंट डिलीवर होगा। ठीक है, आई होप सेक्शन टेन आपको समझ में आ गया होगा गाइज, और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.